हलो एवरीवान वेलकम टुजеп टीकी किचन आज हम बनारा हैं जी केक और यह केक बने का जी बिना मैदे के और बिना मैं देखे हम कैसे केक बनाएंगे तो चलिए फिर बनाते हैं इस मज़ेदार केक को तो यहां पर देखी हैं सबसे पहले हमने लिए-जिल, colonial बिस्किट्स बिस्किट्स हमारे घर में कुछ तूट जाते हैं बज जाते हैं तो समझ में नहीं आता हम उनका यूज कैसे करें, तो आज हम उसी से केक बना रहे हैं, तो यहां पर मैंने कुछ मिक्स बिस्किट्स ले लिए, उसमें थोड़े चॉकलेट बिस्किट्स हैं, थोड़े पार लेजी हैं, मैरी बिस्किट्स हैं, तो यह मैंने मिक्स बिस्किट्स तो सबसे पहले हम इसे मिक्सी जार में इसका एक फाइन पॉर्डर बना लेंगे और यह देखें जी कितने अच्छे से इसका फाइन पॉर्डर बन जाता है तो ऐसे ही हम पहले सारे बिस्किट्स का फाइन पॉर्डर बना लेते हैं और मैं इसे थोड़ा सा और साथ में मैं इस बना लेते हैं और यहीं हमने सारे बिस्कित का पॉड़र बना लिया हुआ हैंさood और यह देखि पॉड़र कितने अच्छे से हो चुका है इसके साथ ही चीनी एड़कर रियों मैं चीनी मैं इसमें दो-तिन चमचाइड करूंगी क्योंगि यह बिसकेट साधा के अपने टेस्के कॉर्डिंग ले डाल सकते हैं और इसके साथ ही मैं डाल रही हूं जी एक दो चमच ऑईल के आप जाय तो इसके साथ ही मैं अभी डाल रही हूं जी एक गब्दू का और यह हमने मिक्स कर लिया है और इसके साथ ही मैं डाल दूँगी आदा चमच कोको पॉडर का या एक चमचा कोको पॉडर का एड़ करें इसे क्या होगा जो कलर ना थोड़ा डाक आएगा एकदम चॉकलेट कलर जैसा आएगा क्योंकि बिस्कृट्स हमारे लाइट थे और मैं इसमें दूर थोड़ा सावर एड़ कर रही हूँ और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यह जो बैटर है जादा पतला नहीं होना चाहिए थोड़ा थिक्की होना चाहिए तो यह हमारा बैटर भी रड़ी है और य यह हम केक टिन एक रड़ी कर लेते हैं पहले मैं इसे बेक करूंगी और उवन में आप चाहिए तो कड़ाई में भी बना सकते हैं बट सेम ऐसे प्रोसेस से थोड़ा हमने टिन को ग्रीस कर लिया उसके उपर थोड़ा हमने मैदा डस्ट कर लिया अच्छे से कोड़ कर लें लो एक्सट्रा जो है वो निकालने सारा तो यह केक टिन भी हमारा रड़ी हो गया और केक का बैटर भी रड़ी है तो लास्ट में हम इसमें आड करेंगे बेकिंग पॉडर आप चाहे तो इनों का भी इसमें यूज कर सकते हैं इसमें आधा चमच बेकिंग पॉडर के हमने बैटर डाल दिया जी केक टिन में और कलर भी देखें एकदम पूरा चॉकलेट केक जैसे ही आया हुआ है थोड़ा सा टैप कर लें साइट से थोड़ा क्लीन कर लें और इसके ऊपर अब हम ड्राइफूर्स टाल देते हैं ड्राइफूर्स अपने टेस्ट के कॉर्डिंग आप डाल दें मैं खाली बदाम इसमें आड कर रही हूँ आप चाहे तो टूटी फ्रूटी जो आपके पास है वो आप इसमें आड कर सकते हैं और यह हमने ड्राइफूर्स पी लगा दिये इसके उपर और मैं तो इसे ओन में बेक करूंगी 180 डिग्री पे अराउंड ट्वे करना वो रख ले अराम से तो यह हमारा रडी हो गया जी बेक के लिए और मैं इसे 180 डिग्री पे 22-25 मिनेट तक बेक करूंगी और हम फिर चेक कर लेंगे कि अच्छे से बेक हुआ है कि नहीं और यह देखें जी हमारा केक एकदम रडी हो गया है और आपी काफी गरम है तो पैसे हम नाइफ से भी चेक कर सकते हैं कि एक दम क्लीन आ रही है तो हमारा केक अच्छे से बेक हो गया है और सच में इतना टेस्टी बनता है ना कुछ कुछ टेस्ट तो इसका ब्राउनी जैसे आता है और बहुत ही सॉफ्ट स्पॉंजी मना हुआ है और यह हमने प्लेट मे तो थोड़ा तूट भी रहा है और यह मैंने इसको ऐसे पीस में कट कर लिया है और इसके ऊपर अब हम एड करेंगे जी चॉकलेट सिरप को और यह में डाल व्यूँ इसके ऊपर चॉकलेट सिरप को क्योंकि केक अभी हमारा घरम है और कभी आप इस तरह से भी ट्राइब कर तो इस तरह से खाएं कुछ ब्राउनी का टेस्ट आते हैं इसके साथ आप आइसक्रीम को भी आड़ कर सकते हैं तो अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग लिए आपको जैसे खाने आप खा सकते हैं तो है न सच में मज़ेदार केक की रेसिपी घर में बच्चे हैं छुटियां चल रही हैं जब आपका मन चाहिए बच्चों को बना के खिला सकते हैं तो चलिए फिर बिलती हूं में एक नई रेसिपी के साथ तब तक अपना ध्यान रखें लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को और कॉमेंट करके मुझे बताना आपको मेरी ये केक की रेसिपी कैसी लगी एंड थैंक्यू सो मच पर वाच्चें